यह जैसे कि आज हम लोगों को देखना है कि अभी तक हम लोग ने एंटरप्राइस स्ट्ट्चर कम्रीट कर लिया जिसमें कि हम लोगों ने चार्ट अपकाउंट लास्ट टाइम ने पढ़ा था चार्ट अपकाउंट क्रिएट करना और उसके अंदर हम लोग कैसे ग्रोप्स त्यार करते ग्रोप्स भी हम लोग ने क्रिएट किया आज हम लोगों को स्टार्ट करना है कि एफ डबल जीरो तो अगर हम एफ डबल जीरो पर अगर जाएं डाट इस दर टी कोड़ अफ जील क्रिएशन और इस चीज़ को आप लोग यहां से भी पास सकते हो केंदर जाएंगे करना है अगर अलग लग अलग चाट अगॉंट क्रिएट करना है अगर सपोस्ट करो तुम्हारी ना अलग लग है अलग चाट फ़काउंट है तो तो तुमको अगर किस चाड़ अक्वाउट ने तो ना तो ऐसे में आपको कंपनी और देबल जीट में इसमें जा के हम क्रिएट करते हैं बट आप देख रहूगे हैं यहापर करेंट बैंक इंट्रेस्ट और इंफरमेशन आ रहे हैं आप देख रहो है ना अब लोग बात करें क्या अगर तुम एफस पीओ में जा रहे हो एफस पीजिरो सॉरी और इसमें अगर आप जाके करेट कर रहे हो तो यहां टाइप डेस्क्रिप्शन आ रहा है कीवर्ड आ रहा है इंफॉर्मिशन आ रहा है लेकिन अगर तुम जाते ह को अपना जील क्रिएट करने के लिए ठीक है ना ऐसे में एफस डबल जीरो इस पर आप जाते हो डबल प्लिक और इसमें सारे टैप सार है तो इसमें टाइप डिस्क्रिप्शन भी आ रहा है कंट्रोल डेटा भी आ रहा है और अगर बात करें किसकी क्रिएट बैंक इंट्र में एफस जीरो में वही आपको एफस डबल जीरो किसमें सेंट्रली क्रिएशन में कंप्लीट देखने को मिल रहा है ओके इट विल भी एक्सेसिबल टू चार्ट अब लोग को पता है हमारा सिंगल चार्ट अब अकाउंट है ओके फॉर और कंपनी कोड तो हम लोग एफस ड हुल रुक को अब बोलते हैं कि क्या बूलते हैं ट्रीपैन उसके लिए आपको बता लोग को और यहां पर जाना आपको system setting में और system में hierarchy setting में जाके hierarchy display पर और यहां उता है do not display this navigation tree जैसे continue पर click करोगे continue click और फिर इसको slash n से बाहर जाईए और फिर से fs 00 प्रेस कर दिजिए इंटर कर दिजिए देखें यह जो आपको दिख रहा है यह व्यू क्या है यह व्यू आपका नॉर्मल विदाउट ट्रीपैन वरना वगल में ट्रीपैन दिखता था यहां ट्रीपैन नहीं दिख रहा है सारे टैब देख रहा है अगला आप ग्रीट कर सकते हैं तो मैं दोनों व्यू मैं यूज करूंगा जैसे मैंने वन लैक आपको बता दू हम लोग का जो जील क्रियेट हुआ है वन लैक है लाइविल्टी के लिए टू लैक से स्टार्ट हुआ है आसेट के लिए फिर वीडियो में आप देख सकते हो अब हम लोग बनाएंगे वन लैक वन ओके हम क्या बनाने चाहरे दिस इस अन्यू बटन आप इससे न्यू बटन होता है ठीक रहा क्रियेट कर सकते हो एनी जिरो वन कंपनी कोड है इस बटन ऑस चेंज दिस वन इस डिस्पले दिस वन इस वि ब्लॉक दर जीएल और मार्क फॉर डिलीशन तो ब्लॉक फॉर जीएल मतला अगर जीएल को हम ब्लॉक करना चाहते चाहते हैं उस पर कोई और एंट्री न कर सके तो हम इसे ब्लॉक कर सकते हैं सबसे पहली चीज़ देखो यहां पूछ रहा है कौन सा जीएल बनाना हमें बै ओके शेयर क्यापिटल हो गया अब फिर यहां पर क्या होगा डिस्क्रिप्शन में सेम इसी चीज़ को हम लोग कॉपी पेस्ट कर लेते शेयर क्यापिटल नीचे यहां पर कह रहा है क्या कॉंसुलिडेट चार्ट अपकाउंट एनी जिरो वन ऐसा कुछ भी नहीं है कर सकते हो कि जब भी हम अपना बैलेंशीट देखना चाहते हैं अपने इसी लोकल करेंसी में देखना चाहते हैं या डॉलर में देखना चाहते हैं अगर हम लोग इस पर टिक नहीं करेंगे तो कल को हम किसी भी करेंसी में अपना बैलेंशीट बैलेंसे इन लोकल करेंसी के लावा किसी और भी करेंसी में देख सकते हैं अगर इस पर टिक कर देंगे तो हमेशा बैलेंस किस करेंसी में दिखेगा आइनार में समझगे आप लो तो मैं चलिटिक कर देता हूं अब देखे इस capital के उपर capital इंट्रड्यूस कर रहा बिजनस मुद्ध वो के text category में आता है क्या तो नहीं आता है बास समझे आगे हम लोग इसको पढ़ेंगे अभी कोस्टिंग विदाउट टेक्स अभी कोई मतलब नहीं है इसको रिकंसलेशन दीर दीर हम लोग इन सब आप्शन को यूज करेंगे फिल्हाल हमें और कुछ नहीं करना है सीधे नीचे आना है ओके और यहां पर open item management भी बाद में अभी हम लोग डिसकस करेंगे शॉट की शॉट ठीक है और तो कुछ इसमें है नहीं नहीं इसमें और कुछ भी ध्यान नहीं देना आपको सीधे अगले टैप पे आ जाना है create bank interest इसमें most important होता फिल्ड इस्टेटस ग्रूप डिफाइन करना हम लोग ने अल्यड़ी पढ़ रखा है फिल्ड इस्टेटस ग्रूप होता कह है फिल्ड इस्टेटस ग्रूप के जरी हम लोगगे करते हैं कि कल को इस जीएल को यूज करते हुए अकर हम entry करेंगे तो which field is mandatory कौंसा फिल्ड मेंदेटरी अब भरना कौंसा optional है कौनसा है कौनसा मेंदेटरी कौन सेट करते हैं फिलाल हम लोग क्या पेटल बना रहे है शेर प् लेकिन कलको अगर आप बैंक का बना रहे हैं तो उसके लिए बैंक का यूज़ करेंगे अगर बैंक बना रहे हैं पकड़ा रहा हूं पकड़ा रहा हूं एक नेक्स आगे देखिया पर क्या है और कुछ भी हाँ पर आपको bank financial code में कुछ नहीं डालना, interest accounting अभी नहीं पढ़ना है, आगे हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग करेंगे, next keyword होता है, क्या होता है, keyword, keyword में just like हम लोग English use कर रहे हैं, और keyword में मैं अपना universal key डालता हूं, just like हमेसा deep, deep exactly मैंने keyword डाल दिया, because मुझे ये number GL का याद नहीं रहेगा, मैं कभी भी keyword के थो अपना GL pick कर लूँगा, और information में जाएंगे, तो यहां कुछ नहीं देखना की मिलागा, लेकिन इसमें जुरूर जाये कीजिए, इससे आपको पहला तो यह पताशलेगा, आपका चार्ड़ अकाउंट क्या है, और आपका country चार्ड़ अकाउंट क्या है, आपकी country क्या है, आपको अपना चार्ड़ अकाउंट पता होना चाहिए, then हम लोग इसे क्या करेंगे, control s, अगर description में कुछ लिखना चाहते है, लिख सकते है, otherwise कुछ नहीं लिखना है, तो control s से इसका save करें, control s से देखो है, data saved, that means हमारा GL बन गया, 1,01, बात समझ में आई, तो यह देखो मैंने क्या किया, without tree pan मैंने य ठीक है न, अब एक और मैं बना रहो, और इसको हमें क्या करता हूं, template का use करता हूं, जैसे template मैं बनाऊंगा, खहेगा बताओ, कौन से GL को copy करना है, तो यहां पर आपको पहले तो अपना code डाल देजिए, any01 वाली company है, दूसरा, अब GL हमें नहीं याद है, suppose code, तो यहां से find क बहुत सारी category होती है, search करने का option होता है, तो मैं तो keyword डूणने वाला हूं, और मैंने keyword में याद है, deep लिखाता हूं, तो फिलाल दो ही बना है, तो यह share capital, तो share capital वाला सब कुछ description भी आ जाएगा, बट हमें बैस description चेंज करना है, जैसे मैंने यहां बना दिया, loan, from, access bank, और सही है, यह short name, वही चीज़ आप long name में भी लेख सकते हैं, अब यहां पर, नीचे और को information देने की जुरूत नहीं है, सिधे control data पर जाना है, बाकि सब कुछ already defeated है, short की डला हुआ है, create bank में जीज़र जीज़र वन है, अब फिर यहां पर keyword में already deep है, that's it, बाकि control S से save कर दिया, तो मेरा समय बचा इस अगले GL को बनाने में, data saved हो गया, समझगे, अब हम लोग क्या करेंगे, tree pen का यह चोड़ेंगे, tree pen view निकालेंगे, तो setting पर जाईए, hierarchy display पर जाईए, यहां पर display account in navigation tree, continue, continue, अब हम लोग यहां पर जाएंगे, slash n से, क्लिक करोगे, इस पर ट्री पे, तो पुरा tree pen दिखेगा, दिख रहा है न, अब हमें बनाना है, asset का basically, asset था 2 lakh से start, तो this one is called new button, create, तो हम लोग पहला जो GL बनाएंगे, वो कि नमबर port से बनाएंगे 2 lakh, 2 lakh था कि 20 lakh था, हाँ 2 lakh सही है, सबसे पहला हम बना क्या रहें, balance sheet का ही item बना रहें, कौन सा ग्रूप है, इस बार हम asset बना रहें, अगर हम कोई और ग्रूप लेंगे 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 लेंगे, तो यह एरर आने लगा, क्या रहा है, एक लागर आप लाइविल्टी बनाने तो उसका रेंज यह है, तो क्रिपया करके इस रेंज में जाईए, रेंज यह था ना लाइविल्टी का, लेकिन नहीं, हमें तो asset बनाना है, कोई error नहीं आएगा, सही range यूज करोगे, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, short text जैसे हम asset में क्या बना रहे है, यह suppose करो हम asset में बना रहे हैं क्या, suppose करते हैं हम लोग cash बना रहे हैं, समझ रहो, तो हमने just like, यह cash के जगा चलो हम investment बनाते हैं, ठीक है न, investment आप बना रहे हो, copy किया, same चीज़ यहां पर paste, ठीक है, इसको थोड़ा अपना यहां से, अपने ही साप से, अपने screen को बड़ा छोटा कर सकते हो, कुछ नहीं करना, control data में वही चीज़ है, investment सब कुछ ऐसे ही रहेगा, अब यहां पर आपकार है, short key, short key में, अपने अपना posting date wise देख लिया, इस बर देखो मैंने क्या नहीं किया है, आसे balance sheet का item बना रहो, लेकिन मैंने control data में क्या नहीं किया है, balance in local currency पर tick नहीं किया, तो tick नहीं करने से देखो क्या होगा, field status group क्या लेना है, जैसे कि मैंने अभी starting में आता है, आप g01, क्या डालेंगे, g01, this is the universal, अभी यहीं ले रहे हैं हम लोग, ठीक है, next हमारा क्या है, कुछ नहीं डालना नीचे, keyword, English, और यहां पर क्या हो जाएगा, दीब, ठीक है, next, control s से save कर लेता है, यहां पर message आने लगा, local currency अलोग, tick कर दिया होता तो message नहीं आता, okay कर देते हैं, warning message है, आप उसे ignore कर सकते हो, तो दोको आप asset भी आने लगा, अभी तक सिर liability आ रहा था, अब asset भी आने लगा, same इसी दरे से इसको फिर से copy करना है, इसको आप यहीं से copy कर सकते हो, यहां दे template, तो template यहां पर किस क्या बोलेंगे, copy, और इसी चीज़ का दो button यहां दिया हुआ है, वहां template नाम से होता था, यहां पर copy नाम से होता है, नया code पर कहता है, ठीक, आपना reference आप इसका ले रहो, नया code जो बनेगा, यह इस number से बनेगा, ठीक है, फिर continue, तो हमने बस description change करना है, हम suppose करो, asset में क्या बना रहे, asset में suppose करो, हम बना रहे, tangible, intangible assets, just like मैं बना रहो, goodwill, सही है, तो मैंने goodwill बनाया, यहां पर भी same चीज़, हो गया, बाकि सब same रहेगा, कहीं कोई changes नहीं करना मुझे, इस बार मैं बस एक काम करता हूँ, इस पर टिक कर दोता है, कि message नहीं है, control S, हो गया, अब मैं चाता हूँ, investment भी जा कि local currency on करने के लिए, mandatory नहीं है, बट आपका change करने का भी option में आपको भी बता दिया, तो कितना बढ़िया यह चीज़ नहीं, right click करके, इसके उपर right click करे, आपको क्या करना है, display, change, copy, blog, deletion, कितना बढ़िया है, तो यह उस वाले पैंस से तो बढ़िया है, अगला है, अब हम लोग क्या बनाएंगे, एक expense का जील बनाते है, expense याद है, 3,00,000 से था, ओके, 3,00,000 is the code, first, continue, अब देखो, यहाँ पर जो हम लोग बना रहे हैं, क्या बना रहे हो आप, balance sheet, sorry, चार्ट अपकाउंट में दूख यहाँ पर क्या है, balance sheet है, non operating expenses है, primary cost and revenue है, secondary cost, secondary cost, secondary cost, ध्यान रहे है, यह costing के लिए, P&L profit and loss account का आइटम बना रहे हैं, तो हम किसमें आएंगे, हम non operating expenses को select करेंगे, ठीक है, अब यहाँ पर क्या बना रहे हैं, हम expense बना रहे है, सही ग्रूप है, अगर गलती से हमने यह income select किया, कहता भाई साब income बनाना है, तो 4 lakh वाले ग्रूप में जाए, range में, यानि हमने expense सही पकड़ा हुआ है, अब यहाँ पर अपना GL का नाम बनाना चाहते हैं, हम लोग सबसे पहला जो खर्चा दिखा रहे हैं, हम लोग किसका बना रहे हैं, परचेस का, एक परचेस का GL बनाते हैं, बेसिक GL है ना, सबसे पहला GL हम लोग बना रहे हैं, परचेस अकाउंट, सही है, यह है, यह है आपका PL के लिए, profit and loss के लिए आप लोग नॉन आपरेटिंग, expense and income, expense है, वो balance sheet से related नहीं है, गुडविल कहां, गुडविल तो asset था, वो तो हमने asset में बनाया था, यह हम लोग बना रहे है, expense का परचेस अकाउंट, देखो, expense बना रहे है, expense PL में आएगा, expense and income, इसले expense income, select किये, purchase account हो गया, और तो कुछ है नहीं, control data में जाहिए, है न, इसमें तो balance करने के कोई ज़रत नहीं है, और हाँ, reporting में यहाँ पर आ जाहिए, short key में, 001, आचा एक चीज़ में बतारूं आपको, पहले इसमें न, field status group भी पूस्ता था, ECC वा time display दिखे, अगर हम उसको नहीं टिक करते थे, तो हमें entry नहीं दिखती थी, reporting में, तो हम लोग आके यहाँ पर उसको टिक करते थे, हाना में क्या किया है, उन्होंने field status को, oh sorry, line item display को हटा दिया है, उन्होंने automatically उसे on रखा हुआ है, अब आप उसे on करने के ज़रती नहीं, व open item में दिखे, red signal, और जैसे हम उसे payment कर दे, तो green signal में convert हो जाए, है न, तो due amount के लिए, create bank में क्या है, field status group, expense का बना रहे हम लोग, सर जी, तो यहाँ पर क्या डालने वाले हम लोग, this one is the general, जी जी जरुबर, अभी मैं simple एक ही group आपको समझा रहा हूँ, ताकि आपको यहाँ पर जादे confusion अभी ना हो, ठीक है, now next, अगला हम बढ़ेंगे क्या, keyword की तरफ, keyword में as usual, सबको पता है, मैं क्या डालने वाला हूँ, ठीक है, then हम लोग क्या करेंगे, control, s करके save, तो यह दिखे, expense भी आ गया, expense आ गया, अब इसका template यूज़ करना है, तो क्या करेंगे, copy, एक और g.l हम लोग बनाते है, expense का, just like मैंने g.l बना दिया, purchase के बाद, हमने बनाया carriage inward, carriage inward, carriage inward, आगे मैं लिख देता हूँ, account, क्यों, अब फिर क्या है, control data, है ना, control data में हमें क्या डालना आपको पता है, अब यह खर्चा carriage जो मैं कर रहा हूँ, इस पर text लग सकता है, जी हाँ, तो यह text लगा दिजिए, carriage inward पे, भाड़ा है ना, भाड़े पर text लगेगा, तो ठीक है, अब क्या लग सकता है, input की output, बेचेंगे तो output, suppose करो, मेरी गाड़ी करें, हम भी service देते हैं, output text भी लग सकता, input text भी लग सकता, तो आप यह लेजिएगा, all text allowed, और अगर नहीं, यह service लेते हैं, तो input लगा देजिए, safe और इन्पूट मांगेगा, और हाँ, इस पर जरूर टिक करिएगा, इसको करने से क्या होता है, कल को मा create bank में, GZ1, same रहेगा, keyword में, same रहेगा, control S करके, save कर देजिए, बास हो गया, कहानी कतम, और purchase में भी हमें text on करना है, दिखाना है, तो change करके, वहाँ पर भी जा क्या, आप यह चिस कर सकते हो, text category, क्या रहेगा, यहाँ पे, star, और text allowed कर देता हो, बिना text के भी हम purchase के entry कर सकते है, last अब रहेगा, आपका expense का, expense के यहाँ इंकम का, उसके लिए हम लोग याद है, कौन सा code लेंग, use करेंगे, 4 lakh का, तो एक income का हम लोग क्या करते है, GL बनाते, income के GL में, description में, sorry, पहले तो हम लोग इसको पकड़ाएं, क्या, क्या पकड़ाना है, expense income, फिर क्या यहाँ पे, income मना रहे है, income में कौन सा income मना रहे है, suppose करो हम बनाते है, sales account, ठीक है न, तो हमने sales बनाया, sales account, हो गया, data, आए न, ठीक है, sales पे text लग सकता है, जी हाँ, sales पे text लग सकता है, input की output, हला कि output ही लगेगा, मैंने all text पकड़ा दिया, कोई दिक्कत है नी, बाकि यहाँ पे देखे, posting without text, जी हाँ, without text भी entry हो सके, अगला क्या है, create bank, filled status group, यहाँ देखू, हलाकि income के लिए यहाँ पे पड़ हो है, कौन सा account, just like G0029, revenue account, income account, सही है, revenue sales को मैंने revenue पकड़ा दिया, तो देख अभी तक मैं G01 में पहला मैंने अभी change करा है, आपको, revenue पकड़ा दिए, revenue account, tick, keyword, और भी धीरे-धी, filled status group के हम लोग study करेंगे, English, यहाँ keyword में deep, control S, तो यह दिक्या हम हम मैरे सारे group यहाँ दिख दूँगा, कि जब भी आप लोग GL बनाईए, तो हम इस सीक्वेंस को follow करिए, देख लेजे, last GL, माल लिए आपको liability बनाना है, तो अगला बनाईए तीन नमबर, चार नमबर, ताकि यह sequence maintain हो, तो यह आपकी company है, इसमें कोई और GL नहीं बनाएगा, आप ही GL बनाएगे, तो उससे क्या होता है, एक ही नाम के तुम्हें काई लेजर देखने को मिलते हैं, बड़ यहां पे नहीं होगा, ठीक है ना, बस आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखेगा, आप मेरी कमनी कोड को मत यूज करिएगा, ठीक है आपने अपने कमनी कोड का यूज करिए, तो मेरे क यूज कर दो